हेलो एब्रिवन, स्वागत है आप सबका फिर से एक नई वेकंसी के साथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PMC Infratech की तरफ से डिपलोमा और B.B.Tech वालों के लिए वेकंसी आई हुई है यहाँ पर लगवक सभी ब्रांच के लिए वेकंसी है तो जिन भी दोस्तों ने हमारे डिपलोमा या B.B.Tech कर रखा है Civil, Electrical या फिर Mechanical Engineering से वो लोग यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं अगर हम बात करें आपके सेलेक्शन प्रोसेस की तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका डारेक्ट इंटर्वी की आधार पर रहने वाला है वर्क उलेकेशन यहाँ पर आपकी उत्तर प्रदेस रहने वाली है तो जो भी दोस्तों हमारे इसके लिए इंट्रेस्ट होते हैं, इलिजबर होते हैं हलाकि यहाँ पर सभी पोस्टों के लिए आपसे experience मांगा गया है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं आपका official notice जारी किया गया है PNC Infratech Limited की तरफ से यह company आपकी आगरा UP based company है company ने अपने जो है profile में बताया है PNC Infratech Limited, one of the leading infrastructure group required water supply professionals for their ongoing project in उत्तरप्रदेश different location location जो है आपकी रहने वाली है बहराईच, पीली भीत, बारावंकी, बदाई और अलीगर में उत्तरप्रदेश की different location में इनके water supply के project चल रहे हैं तो वहाँ पर ही इन्हें professionals की जरूरत है अब बात कर लेते हैं आपके नेमो पोस्ट की तो पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है आपकी billing engineer और planning engineer के लिए फिर पोस्ट है आपकी इंजीनियर, assistant manager, deputy manager और manager के लिए और फिर यहाँ पर ITIO, draftman के लिए supervisor की पोस्ट रहने वाली है educational qualification में यहाँ पर आपको बता रखा है पोस्ट आपके यहां पर बिलिंग और प्लानिंग इंजिनियर की रहने वाली है यहां पर आपसे B.B.T. क्या फिक डिप्लोमा मांगा गया है इन सिविल इंजिनिरिंग में मिनिमम जो है आपके पास यहां पर 5 एर का एक्स्पिरेंस होना चाहिए इस्किल जो है कौन-कौन सी रिक्वार्ड है क्लाइंट एन कॉंट्रेक्टर बिलिंग SAP वर्किंग प्रिफेर्ड ठेक है दूसरी पोस्ट यहां पर रहने वाली है इंजिनियर, असिस्टेंट मेनेजर, डिप्ती मेनेजर और मेनेजर के लिए यहां पर आपसे भी भी टेक और डिप्लोमा मंगा गया है सिविल, एलेक्ट्रिकल और मेकेनिकल इंजिनिरिंग में मिनिमम यहां पर भी 5 यह का आपसे एक्सपिरेंस मंगा गया है यहां पर आपको पाइपिंग और सिविल वर्क से सम्बंदित जानकारी होनी चाहिए और लाश्ट पोश्ट यहां पर आपकी रहने वाली है सुपरवाइजर के लिए यहां पर आपसे आईटिया या ड्राफ्ट्मेंट मंगा गया है मिनिममम आपके पास थ्री यर का एक्सपिरेंस होना चाहिए एक्सपिरेंस आपका होना चाहिए पाइपिंग का पाइप लाइन को भी छाना है जॉइंट जो है उसके जोरने है पानी की टेंकी बन रही है या pump house, trip world या फिर civil work से जो भी आपके कारे आते हैं उनसे संबंधित आपका experience होना चाहिए Experience में यहाँ पर आपको एक बार फिर से बता रखा है कि आपके पास minimum 3 year का experience होना चाहिए Experience आपका किसका होना चाहिए? Pump house का, installation का, testing का, commissioning का, house trip connection का, billing और planning का Note में करके यहाँ पर आपको दे रखा है Candidate must have valid driving license यानि आपके पास 2 wheeler bike होनी चाहिए अब बात कर लेते हैं how to apply कि आप इसके लिए apply कैसे कर सकते हैं तो यहाँ पर नीचे corner में आप देख सकते हैं कि एक इनकी official mail दे गई है आपको करना क्या है? आपको अपना updated CV लेना है और इनकी official mail पर आपको send कर देना है इंटर्वी जो है आपका कहा होने वाला है? इंटर्वी आपका होने वाला है वारा नसी में देट यहाँ पर आपको 18 September 2022 दे रखी है दिन है आपका रईवार इंटर्वी आपका सुबा 10 बज़े से लेकर सामके 5 बज़े तक रहने वाला है तो जिन भी दोस्तन है हमारे वी बीटे काफिक डिप्लोमा कर रखा है सिविल, एलेक्टिकल या फिर मेकेनिकल इंजिनरिंग से अगर आप इसके लिए इंटरेस्टल होते हैं, इलीजिबल होते हैं तो आपको सबसे पहले इनकी ओफिसल मेल पर आपको अपना सीवी सेंट कर देना है और इनके वेन्यू पर आपको पहुंच जाना है 18 सेप्टमबर को तो आपको इस वीडियो से आप लोगों को थोड़ी बहुत हैल्प जरूर मिली होगी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका थेंक्यू, सुक्रिया वीडियो को लाइक करें, सेयर करें चैनल पर नए हैं तो सबस्क्राइब जरूर करें